समर है, गर्मी का टाइम है और सबसे अच्छा समर में जो लगता है वो है salad. और salad हम बहुत तरीके से बना सकते हैं।
Welcome back to my channel cooking with Dimple. अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो आप मेरे Channel को फॉलो ज़रूर कीजिए और अगर आपको मेरा Channel अच्छा लगता है तो आप मेरे Channel को Subscribe ज़रूर कीजिए।
salad बनाने के लिए हमें चाहिए cherry tomato, spring onions, cucumber, boiled eggs, mayonnaise. यहाँ पे मैंने दो तरीके का मेयोनीज़ यूज़ करा है, एक हर्ब वाला ऑनियन स्लाइस किया हुआ और दही और थोड़ा सा उसमें पेपर पाउडर, इससे टेस्ट बहुत एनहांस होता है। और चेरी टमाटोज़ जो पता ही है आपको मेरे गार्डन का ही है, तो मैंने वही मैं चेरी टमाटोज़ यूज़ कर रही हूँ because cherry tomatoes salad में बहुत अच्छा लगता है because उसका एक स्वीट सा टेस्ट होता है और वो जूसी होता है, तो उसे हम जब रॉ खाते हैं तो वो बहुत अच्छा लगता है। एक बोल लेना है, उसमें हमें ये सारी चीज़ें जो है चॉप करके उसके अंदर डाल देना है। तो इसको आप थोड़े मोटे टुकड़ों में ही चॉप कीजिए अब, ताकि जब आप खाएंगे तो बाइट आए उसमें। लेटस को जो है हमें तोड़ के देना होता है हाथों से। आप जैसे ही नाइफ से उसे अगर चॉप करेंगे तो वो काला हो जाएगा। तो लेटस को तोड़ के डाल दीजिए। लेटस का भी एक बहुत अच्छा फ्रेशनेस, एक क्रंचीनेस आता है salad में, जो मुझे तो खासकर बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद इसके अंदर मैं डालूँगी दही। तो दही ये तो मैंने रेडीमेड पैकेट ही डाल रही हूँ, बट आप चाहे तो घर का बना हुआ दही भी डाल सकते हैं। तो दही बहुत अच्छा है। आ, ए, वैसे भी गर्मियों के मौसम में दही खाना बहुत ज़्यादा हेल्दी है, वो आपको शरीर को ठंडा रखेगा। यहाँ पे मैं दो तरीके का मेयोनीज़ यूज़ कर रही हूँ। तो अगर आपको दो तरीके का मेयोनीज़ नहीं है तो आप उसे ओमिट कर सकते हैं। एक कोई भी जो मेयोनीज़ है वो डालिए। तो मैंने यहाँ पे हर्ब का एक मेयोनीज़ डाला हुआ है और दूसरा सिंपल एग मेयोनीज़। तो और डाल रही हूँ पेपर पाउडर। पेपर पाउडर से salad का टेस्ट जो है और एनहांस हो जाएगा। और इसे मैं कर रही हूँ अच्छा सा मिक्स। बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करना है ताकि आपका मेयो जो है वो बहुत अच्छी तरीके से कोट हो जाए। इस salad को आप वैसे ही एक बोल में लेके खा सकते हैं, नहीं तो वे आप कोई रोटी हो, आप फिर ब्रेड हो, उसके अंदर भी फिल करके आप इसे खा सकते हैं। तो रोटी के अंदर रैप की तरह आप खाएंगे तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो अभी तो ये मैं साइड डिश में दूंगी, तो उस वजह से इस तरीके से बनाया है।
और इसको अब मैं करूँगी गार्निश। ये देखिए बन के रेडी है। और salad जो है आप बिफोर हैंड बना लीजिए थोड़ा सा, ताकि आप इसको और फ्रिज में आप रख के थोड़ा चिल कर सकते हैं। ठंडा salad खाने में गर्मियों में बहुत अच्छा लगता है। मैंने कोई नमक नहीं डाला है because mayonnaise में ऑलरेडी नमक होता है। नमक डालोगी तो वो सॉल्टी बन जाएगा। तो आप मेरा गार्निश देखिए। तो इस तरीके से लेटस को पहले लगा दिया, उसमें डाल रही हूँ, पोर कर रही हूँ अपना salad. तो आप चाहे तो लेटस में रैप करके भी इस salad को खा सकते हैं, जिसे लेटस पसंद है। और जिन्हें लेटस पसंद नहीं है तो आप लेटस को ओमिट भी कर सकते हैं। और बॉइल्ड एग के साथ मैं इसे सजा रही हूँ। तो देखने में तो खूबसूरत लग ही रहा है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। आप इसे, इस salad को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर घर में फैमिली को तो अच्छा लगेगा ही, और आपके घर में अगर कोई गेस्ट आ रहा है तो आप इसको बिफोर हैंड बना के फ्रिज में डाल दीजिए और इसे अगर आप सर्व करेंगे इसी तरीके से बोल में तो ये आपके टेबल में देखने में भी बहुत ही सुंदर लगेगा। तो दही मैंने डाला है, इससे ये salad जो है हेल्दी वर्जन बन जाता है। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये सिंपल salad recipe अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिए। ये इसमें कोई कुकिंग की ज़रूरत नहीं है। चलिए मिलते हैं कोई और रेसिपी के साथ।